ये एलजी का डबल डोर का रेफ्रिजरेटर जिसका मैं आप लोगों को टेम्परेचर एडजस्टमेंट करने का तरीका बताऊंगा, बिल्कुल सही तरीका, क्योंकि कभी भी आप इस रेफ्रिजरेटर को परचेस करते हो डबल डोर वाला तो आपको टेम्परेचर को एडजस्टमेंट भी करना आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। किस तरह से आपको ऑपरेट करना सारा फीचर्स बताने वाला हूँ। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले देख सकते हैं मल्टी एयर फ्लो का इसमें ऑप्शन आपका दिया हुआ है। इस रेफ्रिजरेटर में तो काफ़ी कमाल का, मतलब हवा का फ्लो आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। नीचे में भी आपका टेम्परेचर एक सिस्टम है, मतलब नीचे का जो टेम्परेचर है उसको भी एडजस्टमेंट आप ईजिली कर सकते हो। किस प्रकार से करना है चलिए वो मैं आप लोग को मेन चीज़ बताता हूँ, जो कि इस वीडियो का टॉपिक है, मेन टॉपिक। सबसे पहले तो आप देखें कि ऊपर में लिखा हुआ है for refrigerator temperature and air flow control, इस तरह से आपको कुछ लिखा हुआ मिलेगा, शायद हिंदी में भी आपको उसी तरह से है। तो भाई सबसे पहले क्या आता है, वो ए और बी का दो सेक्शन आपको देखने को मिलेगा, ए पहला वाला और बी दूसरा वाला। मतलब ए जो है हमारा ऊपर का सेक्शन है जो कि ऊपर का डोर है, और बी जो हमारा वो नीचे का डोर का सिस्टम है, ठीक है, सभी का। तो चलिए वन बाय वन करके बताते हैं। समर में जो सिस्टम आता है वो हमारा एक में सेट होगा, मानसून में तीन होगा, विंटर में भी तीन होगा और हाईएस्ट कूलिंग में एक होगा, ए का सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्परेचर एडजस्टमेंट करना आपको ईजिली है, जिस टाइप का वहाँ नंबर है उस तरह से आप सेट सेट कर सकते हैं मौसम के हिसाब से। देख सकते हैं ईजिली आपका यहाँ पर मूव हो जाएगा, कोई तरह का इसमें दिक्कत नहीं आता, बहुत ईजिली तरह से यह काम होता है, बहुत किसी को समझ में नहीं आता है। तो एक सेक्शन में आप देख सकते हैं समर जो हमारा लिखा हुआ है वो हम एक में करेंगे, मानसून में तीन में करेंगे, ये एक सेक्शन है, ए सेक्शन मतलब ऊपर वाला। विंटर में तीन करेंगे और हाईएस्ट कूलिंग में करना है नीचे वाला जो एक है हमारा उसमें हम लोग एक पे सेट कर देंगे, ठीक है। इस तरह से आपका एक सेक्शन का जो एक सेक्शन है हमारा वो कंप्लीट हो चुका है। सेकंड जो चीज़ आता है वो हमारा आता है बी सेक्शन, ठीक है। बी सेक्शन क्या है, मतलब एक सेक्शन का काम तो कंप्लीट हो गया है, बी सेक्शन जो हमारा नीचे वाले डोर का है, क्योंकि जब ऊपर वाला डोर तो हमारा जब कंप्लीट हो चुका है तो नीचे वाला डोर को भी हम लोग ईजिली बताएंगे। और मैं आप लोग को बताना चाहूँगा टेम्परेचर देख सकते हैं किस तरह से एडजस्टमेंट हमारा हो रहा है, बहुत ही आसान तरीका से हो जाएगा, कुछ ऐसा आप लोगों को नहीं है जो आपको समझ में नहीं आ पाए। ये बी सेक्शन है मतलब नीचे का डोर का, और सारा चीज़ में लिखा हुआ है किस तरह से आपको ऑपरेट करना है मौसम के हिसाब से, ठीक है। सबसे पहले गर्मी है, बरसात है, ठंडा है और हाईएस्ट कूलिंग है आपका, ठीक है। आप नॉर्मली यहाँ पर देख सकते हैं एकदम साफ अंकों में यहाँ पर लिखा हुआ है छः से सात मतलब समर में, मानसून में जो रहेगा वो चार से पाँच पे रहेगा, नीचे वाला डोर की बात कर रहे हैं हम लोग। विंटर में जो रहेगा वो दो से तीन पे रहेगा, आप देख सकते हो यहाँ पर विंटर में। और हमारा जो हाईएस्ट कूलिंग अगर आपको करना है तो छः से सात पे करना पड़ेगा नीचे के लिए। तो अब चलिए हम लोग चलते हैं नीचे के डोर की तरफ, क्योंकि वहाँ पर देख करके आपको ज़्यादा समझ में आ पाएगा फ्रेंड्स। तो नीचे वाला डोर को हम लोग ओपन करते हैं, तो यहाँ हमारा जो नीचे वाला डोर है वो इजीली ओपन हो चुका है और यहाँ पर टेम्परेचर एडजस्टमेंट करने का भी आप लोगों को दिख रहा होगा। देख सकते हैं यहाँ पर कुछ किस कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
One two three four five six seven, इस तरह से आपको नंबरिंग यहाँ शो हो रहा है। तो ऊपर में जो स्टिकर था उस हिसाब से मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले देख सकते हैं जो हमारा समर था वहाँ पर छः से सात था, मानसून में चार से पाँच था, दो से तीन हमारा ठंडा में था, इस तरह से था, ठीक है। लेफ्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ भी है छः से सात में आपका गर्मी में, उसके बाद बरसात में चार से पाँच, ठंडा में दो सौ तीन, हाईएस्ट कूलिंग करना छः से सात पे रखना पड़ेगा। इस तरह से कुछ एडजस्टमेंट आप इजीली कर सकते हैं। हवा का फ्लो बहुत बढ़िया है एलजी का रेफ्रिजरेटर में डबल डोर का, तो कोई प्रॉब्लम कोई इशूज़ में जल्दी आता भी नहीं है, बस आपको टेम्परेचर एडजस्टमेंट करना आना चाहिए। तो इसी कारण से ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना-, बनाया हूँ ताकि आप लोगों को ईजिली हर चीज़ के बारे में समझ में आ सके। तो आज इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।